आंगन बाड़ी सेवी का सहय का मिनी बहनों का अपने आल इंडिया आंगन बाड़ी न्यूस चैनल की आज दूपहर बारा बजे की सच्छी खबरों में स्वागत है भायों बहनों आज दूपहर के इस वीडियो को जरा ध्यान से सुनियेगा और पूरा देखियेगा क्योंकि इस वीडियो में तमाम बड़ी खबरे हैं और सभी खबरें काफी खास हैं आईए देखते हैं बिना समय गमाये आप सबसे विनती हैं जादा से जादा से जादा सेयर करना ताकि ये सब जरूरी जानकारियां जो आज खास हैं वो हर किसी बहन तक पहुँच जाएं सबसे पहले बात कर लेते हैं कीरन बहन की जो उत्तरप्रदेश के गोरकपुर जिले से आती हैं उत्तरप्रदेश की आंगनबाडी बहनों आपको बता दें जैसे आधार कार्ड बनाए गए हैं वैसे ही अब अपार कार्ड भी बनाए जाएंगे आखिर ये अपार कार्ड होंगे क्या क्यों बनाए जाएंगे इसके बारे में जल्दी से आपको हम अवगत करा देती हैं तो अपार कार्ड में होगी बच्चे की सैच्छिक कुंडली गोरकपुर में ये खबर प्रकासित है स्कूल के जो प्रदेश के जो स्कूल है वहाँ पर जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनका जो सैच्छिक ब्योरा होगा अब एक ही क्लिक पर सामने आ जाएगा आधार कार्ड की तरह अब हर बच्चे का आटो मेटेड पर्मानेंट अकैडमिक अकाउंट बनाया जाएगा जिसको ह अपार कार्ड बोला जाएगा इसमें यहाँ पर आगे और क्या होगा वो भी जान लो अपार कार्ड के जो है बारा अंकों का जो नंबर होगा यूनिक नंबर वो बच्चे के आधार कार्ड से लिंक कर दिया जाएगा आधार कार्ड की तरह ही हर बच्चे को उसका अपार का पूरे देश में किया जा सकेगा इससे क्या होगा जो लोग एक बार पढ़ाई किये दोबारा से नाम बदल कर फिर करने लग गए तो इस तरह का जो कारे हो रहा था वो खतम हो जाएगा एक व्यक्ति का एक ही अपार कार्ड बनेगा जैसे एक व्यक्ति का एक ही आधार कार्ड बनता है तो अब ऐसे में उनका जितना भी सेच्छिक चीजें होंगी पढ़ाई लिखाई वो उस पर सब फीड होगा एक ही क्लिक में पता चल जाएगा फलाने ने क्या क्या डिगरी हास अब जो लोग दो दो तिन तिन जो चीजें नाम बदल बदल करके कर लेते थे वो चीजों का दौर खतम हो जाएगा बेसिक से लिखा गया है मादमिक विद्याले के बच्चों की सहचिक जानकारी के लिए सासन ने कुछ महीना पहले यूडाइस फोर्टल पर ग्यारा अंकों क पर्मानेंट एजुकेसन नंबर यानि पैन जनरेट किया था अब इसके सुरूप में बदलाओ करते हुए बच्चे का अपार कार्ड बनाने की जो प्रक्रिया है वो सुरू हो रही है अपार कार्ड के मादम से चाच चात्राओं की जो सेच्छिक प्रगती है और उसकी जो अंकाए इसके अलावा उसकी सिच्डेतर उपलब्धियां क्या क्या रही या सब अपार कार्ड में उसमें जो है माध्यम से ही जाना जा सकेगा अपार कार्ड में बच्चे का दर्ज विवरण डिजी लाकर में भी जो है सुरुच्छित रहेगा अपार कार्ड से आउट अब प्रदेश के बांकी सभी विद्याले में इस विवस्था को लागू किया जा रहा है महांद देशक स्कूल सिच्चा कंचन वर्मा इन्होंने इस सम्मंद में सभी जो डी आई ओएस हैं और बियसे हैं इनको भी बच्चों का अपार कार्ड बनवाने के लिए नर्देश किया है उन्होंने कहा है कि अपार कार्ड के लिए सभी विद्याले में अभिभावक सिच्चक की विशेज बैठक बुलाई जाए चाध चात्राओं के माता पिता तता अभिभावकों से लिखित सहमती भी इससे संबंदित प्राप्त कर लिया जाए तो अभिभावकों से इस सम्मंद में अपारकार बनाने से पहले उनके मातापता की सहमती भी लेंगे अध्यापक ये कुछ चीज़ें सामने आई हैं तो यहाँ पर किरन बहन है पिपराईच ब्लाग पढ़ता है गोरक पुर जनपद है जहां से एक जानकारी भेजी गई मैंने कहा इस वीडियो में सभी जानकारियां खास हैं आईए अगली जानकारी पर आते हैं हमारे पास एक जानकारी ये भी प्रशारण के लिए आई है यहाँ पर दरसल सी डी प्यो पर वसूली के गंभीर आरोप लगाये जा रहे हैं मामला जो है वो प्रतिनिधी बिजेंदर सिंग जो सर्मा है जिनका एक ये लेक है बलिया जनपत जो है बैरिया जो छेतर पड़ता है वहाँ का आईए देखते हैं क्या क्या बाते सोसल मीरिया में इस आर्टिकल में के मुताबिक जो है चर्चाओं का विसे हैं बताया जा रहा है कि आंगनबाडी कारकरता का उतपीणन बरदास्त नहीं किया जाएगा लूट बंद नहीं होगा तो तहसील काराले पर धरनाप दरसन भी किया जाएगा आपका पपु सिंग रुद्र साथी आगे लिखा गया आगनबाडी कारकरता से CDPO पर वसूली का गंबीर आरोप आगनबाडी कारकरता सहयका से संकेत देकर के मांगा जा रहा है लिखित रूप में जो है कहीं न कहीं जो पैसा तो यहाँ पर आईए देखते हैं आगे क्या लिखा जिलाकारकम अधिकारी जो क्रश्न गोपाल पांडे हैं उन्होंने कहा है कि इस मामले की जो है उक्त प्रकरण की जाच करके उचित कारवाई भी की जाएगी तो यह मामला डेपियो महोदे के जो है संग्यान तक पहुँच चुका है उधर बात करें आइटिकल की जो यह लि नाम पर कारकरतियों से वसूली की जा रही है आरोप है कि सुपरवाइजर मोबाइल पर कोड़ वर्ड में मैसेज बेज करके कारकरतियों से पैसे मांग रही है आगनबारी कारकरती ने बताया कि उन्हें सी रिप्यों के नाम पर प्रती महीना 500 रुपया और मिनी कारकरता को 300 रुपया हर महिना जमा करने का नर्देश दिया गया है अगर वे पैसे नहीं देते तो उन्हें जाच करके कारवाई की धमकी दी जा रही है इस मामले में आंगनबाडी कारकरता वहने जो हैं उनमें रोस भी व्यापत है और उन्होंने नाम न चापने की सर्थ पर बताया है कि नव नियुक्त जो सीरीपियों हैं उनके इस कदम से उन्हें अत्तधिक परिसानी हो रही है उन्होंने बताया कि पूरु मेराके स्यादो सीरीपियों थे और कारवाई में ऐसी वसूलियां तब नहीं होती थी और उनके कारकाल में आगनबारी वहनों को काफी राहत भी मिली थी लेकिन जो नव नियुक्त सीरीपियों हैं उनके आने के बाद से या वसूली फिर से सुरू हो गई है इस संबंद में जब हमारे प्रतनिदी ने सुपरवाजर सावित्त्री से बात किया तो उन्होंने यह आरोप बेबुनियाद बताया यानि जब कहीं न कहीं यह बजंद सर्माजी का लेक है उनके कॉर्डिंग जब भी पूछा गया होगा सुपरवाजर से तो उन्होंने बेबुनियाद बताया चुकि जब भी कोई चीजे होती है कोई भी अगर कुछ गलत करेगा तो कबूल थोड़ी करेगा अब इस मामले में मामला जब डेपियो मोदेक के संग्यान में जा चुका है वो अपने इस तर से जाच करेंगे और फिर देखेंगे कि क्या चीजे हैं लिखे तोर पर मांगा ज ताबिक आलेंडिया उन आरोपों की पुष्टी नहीं करता ये वारल खबरे हैं मामला डेपियो मोदेक के संग्यान में जा चुका है वो मामले की जाच करने के लिए कह चुके हैं जाच करेंगे जाच में जो भी सामने आएगा जो भी साची बेहनों की तरब से वाह दिये प्रवावती बेहन के जो है बैनर तले धरना पदर्सन उनके सिद्धात नगर में भी किया जा रहा है और ये सब बेहने आंगन बाड़ी अधिकार सर्युक्त मुर्चा जो बना था उसी से हमारी सब बेहने जुड़ी हैं और उनी का पदर्सन कल 30 सेतंबर को जारी रहा ये क लेकिन हमारे बीकमें तंसी पहने हैं जो कि मार्ने का काम करती है तोड़ले का काम करती हैं लेकिन हमप griev्सनि आपको कहीं हम ढ़े आपको इसके लिए घुचना होगा हमको आपको जुट होना पढ़ेगा और जबतक आप जुट कर्णल परत सब्दे को जबत दानियार नही लेकिन आप बता दो कि इन सारे 5000 में किया आप की धाई अजास हंखे आई नहीं चले तो और भी बहने हैं मंजु बहन हैं जो की फतेपुर से आती हैं जोनोंने फतेपुर जनपद में भी कल प्रदर्सन किया गया है जलाद द्यच बहन है बसंती सोनकर जिनकी द्यचता में फत वीडियो नहीं है वीडियो के टाइम में एक आया है इस वीडियो को हम लगा देंगे एक 40 सेकंड का वीडियो भी आया है इसे भी अभी हम दिखा देंगे इधर बात करें उत्तरपदेश के अमेठी जनपद की बानमती सरोज बहन आती है जनोंने अपने वहां से भी जानका के देदी है जलाद देच भानमती सरोज साहगर जो पढ़ता है अमेची जन्पन में वहां से आती है अब ये देखे डीपियो सर है उनको बहने ग्यापन सोप रही है और चेहरे पर मुस्कान भी आप देख सकते हैं कई बार आपने देखा होगा कि कई अधिकारियों को जो बह समस्या है उनको लेकर के कही नाराजगी हमारे विभागी अधिकारियों में नहीं है वो हमारी समस्याओं को समझते हैं और आगे चीजों को पहुचाएंगे तो ये एक अच्छा चीज है और साथी साथ यहाँ पर आगे चलते हैं बहनों को इससे उरजा मिलती है और आगे चलें चंद्र किरण जी है हमीरपुर जनपस से आती है उन्होंने अपने हमीरपुर जनपस से भी कुछ जानकारियां बेजी है दरसल एक आर्टिकल टाइप से है एदुकेटर भरती के विरोध में ये लिखा है विरोध किया लखनों में धरना देने की चेतामनी भी दी जो कसबा पड़ता है वहाँ पर सेकडो आंगनबाडी बेहने जो है कत्र हुई थी एदुकेटर भरती के वरोध में इतनी जानकारी बस आई है ज्यादा कुछ वहाँ से नहीं आया इधर गाजीपुर जनपत की बात करें तो सरस्वती बेहने भी कुछ फोटो है छोटी सी और उसी के नीचे यहाँ पर लिखा है कि गाजीपुर जिला मुख्याले इस्तित सर्जू पांडे पार्क में आंगनबाडी अधिकार मोर्चा उत्तरपदेश किया वाहन पर आंगनबाडी करमचारी एवं साहे का एसोसियेसन द्वारा धर्ना पदर्सन किया गया आंगनब मेहन है जासी जनपत से आती है अगर हम उनकी बात करें तो यहाँ पर आंगनबाडी करमचारी यूनियन उत्तरपदेश जासी जनपत की तरब से भी प्रदर्सन देखने को मिला है यह बहने इनका जो संग है आंगनबाडी करमचारी यूनियन उत्तरपदेश सीटू से संब लिखा गया है कि 30 सेतंबर को आंगनबाडी करमचारी यूनियन उत्तर प्रदेश जन्पद जो यहां पर जासी की आवस्यक बैठक हुई और साती साध कुछ लिखा गया है राइटिंग का थोड़ा मुझे इसू लग रहा है कौन सा ये भवन है जो भी प्रांगर हो जहां पर लच्मी देवी बेहन के दस्ता में साध चीजे संपन कराई गई है और भी ऐसे कुछ आगे लिखा गया है बाकी समस्याएं आप सबको पता है वहीं है एजुकेटर भटी का विरोध वहीं अगली बैठक को लेकर के भी लाइन नीचे लिखी है कि 8 अक्टूबर को अगली ज साध हो सकता है सब्द यहां पर उनका चूटा हुआ है जिससे सभी को अग्रिम कारवाई से सूचित किया जाएगा ये भी चीजे यहां पर लिखी गए और काफी बेहने सबके नाम दिये हैं वो सब वहां पर मवजूद रही हैं लच्मी देवी बेहन जो की वहां से जलाद पर उसको बंद किया जाए आईसा बेगम बहन है साहब गंज से आती हैं एक तरफ हमारी बहने एजुकेटर भरती का विरोध कर रही वहीं दूसरी तरफ जो है आप देख रहे हैं चंदोली जन्पद में अकबार में एक आर्टिकल एजुकेटर भरती के संबंद में आया है आगनबारी केंदरों में पहले चरण में 128 एजुकेटरों की होगी भरती यानि चरण वाइज जो है एजुकेटर नियुक्त होंगे आने वाले समय में और हो सकते हैं यहाँ पर बताया गया आगनबारी केंदर में पोशर के साथ पढ़ाई के लिए पहले चरण में 128 एसीसी एजुकेटरों की भरती होगी बेसिक इच्चा परिसत की अधीर परिसरी स्कूलों में संचालित किये जा रहे 478 को लोकेटर जो आगन बारी है उन सम में होनी है और धीरे दिरे करके फेज वाइज ये की जाएगी 11 महिने के लिए नियुक्त होंगे सारी चीज़े मैंने बताई है 10,313 रुपिया मिलता है ऐसी चीज़े है बाकी प्रकास सिंग बियसे इनका क्या कहना सेवा परदाता अजनसी के चेन प्रक्रिया पूरी उन्होंने कर ली है पहले चरण में 120 एजुकेटरों का चेन किया जाएगा इसके बाद दूसरे तीसरे चरण में नियुक्तियां होंगी तो बहनों हमारी यही कहना चाहेंगे एजुकेटर भर्ती की नियुक्ति को लेकर के ना तो सुच्छा विभाग वारता तक उन्होंने अभी तक की ना अपने विभाग ने ना अपनी सरकार ने एजुकेटर भर्तियां तेजी के साथ आगे बढ़ाई जा रही है और ऐसे में हमारी बहने अपने वहां पर प्रदर्सन कर रही है कुछ बहने पिछले एक महीने हो चुके हैं उनको प्रदर्सन स्टाट किये हुए और 19-20 में लखनव प्रदर्सन भी देखने को मिला अभी आप देख रहे हैं जिला मुख्यालियों पर फिर प्रदर्सन हो रहे हैं और 14 के सम्थिंग आपको लखनव में फिर प्रदर्सन देखने को मिलेंगे लेकिन इसी बीच मुझे ऐसा लगता है कि अक्टूबर में कहीं न कहीं भरतियां तेज की जा सकती है सरिता बहन है राजस्थान राजसे आती है बात करें राजस्थान की तो यहाँ पर भी कल पोशर अभियान से रिलेटेड कुछ तस्वीरें आई हैं कारकम मनाया गया है पोशर मेला आप इसको कह सकते हैं बहने अपने वहाँ से काफी कुछ बना करके जो है लाई है सामागरी खाने पीने की तो यह आप यहाँ पर देख सकते हैं वहीं कुछ तस्वीरें जो की हमें भेजी गई हैं और जो भी वहाँ पर अधिकारी विजिट किये होंगे वो उन चीजों को देख रहे हैं इदर बवी जी है अध्या जनपस से आती है उन्होंने एक ये फोटो बेजी है जो की आपकी वहीं मंत्री अभी जिनका कलप परसों में वीडियो आया था प्रतिभाजी का जो की आगनबाडी सेंटर पर वहाँ पहुँची थी और ये मनाया गया है सुपोर्शनर दिवस जिसको लेकर के गोद भराई वगरा की गई है अब ऐसे में हमारी मंत्री जी आती है बड़े ही फूल मालाओं के साथ इनका स्वागत किया जाता है और इनकी अगर मेहनत देखी जाए तो क्या आगनबाडी से जादा है आप जरा सोयम ही सोचिए आगनबाडी बहने बेचारी पकवान बनाएं टोकरियां भर-भर के लाएं और फिर गर्वती महलाओं को वो सोब दी जाएं इनमें बेहनों का खर्चा भी होता वहीं दूसरी तरह मंत्री जी आएं ऐसी वाली गाड़ी से उतरें और फोटो किचवाएं बढ़िया से उसके बाद उनको सम्मान सुरूप ये गुलदस्ते दे दिये जाएं जो कि मंत्री जी कार अच्छा कर रही है वहीं आगन बाड़ी बहने के लिए यहीं मंत्री जी कहती है कि आप और अच्छा जब कार करो तभी तो कुछ अच्छा होगा यानि अभी काम और अच्छा आप करो जो कम कर रही है वो अभी इनके हिसाब से कमी है लेकिन मंत्री जी का जो भी काम है आया दिया उनको टोकरी फोटो किचाया चली गई ये काम ज़ाद ही उनके हिसाब से अच्छा है भाई आप भी आंगन बाड़ी के लिए कुछ अच्छा कारी करो कुछ प्रदेश की वहनों के लिए कुछ अच्छा करके जाओ अगर आप मंत्री पतपर है तो कुछ समझ में आए अंगराज्यों के मुकाबले मांदेव रधी करवा सको तो समझ में आए कि आपने भी कुछ अच्छा कार करताओं के लिए भी कुछ किया तो चीजें आपके हिसाब से भी वविस्व में कुछ बेतर हो अब देखना यही है चुनाओं में आकर क्या होता है क्या मंत्री जी जिस तरह से समझती है आगंबाड़ी और अच्छा कार भी करें तब कुछ उनका अच्छा होगा तो क्या चीजे होंगी मंत्री जी के कारिश से क्या आगन बाड़ी खुस हैं तो फिर मंत्री जी का कारिश कैसा होगा उसका भी फल आगे चुनाव में देखने को मिल सकता है खैर हम आगे चलते हैं आने वाले समय में बहनों आप अगर प्रसारण के लिए भेजें तो कुछ अच्छा भेजें यानि जब मंत्री जी हमारी कुछ अच्छा करें तभी उन चीजों को भेजो तभी कुछ प्रसारण में भी कुछ अच्छा लगेगा और अच्छा दिखाया जाए ऐसे मैं फोटो दिखा करके क्या करूँ ये गोद भराईया तो हमारी सुयम बहने कर रही है तमाम जगे सारा अरंजमेंट तो वही करती है और ऐसे में मंत्री जी का कुछ अच्छा कार तो मुझे तो दिखाई नहीं दिया अब खैर अगर अच्छा होगा कुछ करेंगी वो ज्यादा अच्छा है इधर बात करें अंजू लता बहन जो उन्नाओ से आती है उन्नाओ जन्पत की भी बात करें तो डीप्यो महदे जो उन्नाओ के हैं राकिस कुमार मिसर जी उन्होंने 27 सितंबर को एक लेटर जारी किया महत्पूर लेटर है सीडीप्यो लोगों के लिए उन्होंने बेजा है प्रधान मंत्री मातर बंदना योजना जिसका कार अभी तक आसा करकर जो है कार करतियां करती थी अब वो कार आगन बाड़ी पर सौप दिया गया साध हमारी प्रतिभाय मंत्री जी को ये तो समझ में आया नहीं होगा पता नहीं होगा या मालूम है फिर भी अंजान है गैर भागों के कार सोपे जा रहे हैं कार खुद के विभाग के उनकी गुड़वत्ता खराब होगी की नहीं होगी इस पर क्या मंत्री जी को समझ चीजें नहीं आती हैं समझना चाहिए केंद्र से लेटर है निदसाले से हैं कोड से नियाले के भी फै अब यहाँ पर अमारी बेहनों को ये कार सोपे गए हैं जो की आसा से लेकर के आंगनबाडी पर अब बताएए फारम ऑनलाइन करने वाले कारे आंगनबाडी करें बच्चों को पढ़ाने का करें जहाँ पर प्रात्मी बिद्दाले से दूर है वहाँ पर अगर साहिका भी नह जनपद इस्तर पर भरे गए फारम की समिच्चा भी की जानी है उन्नाव जनपद की बहनों तो आप सब उन्नाव जनपद की जो बहने हैं वो अपने वहाँ पर प्रती आगनबाडी केंद पर लाबार्ती के फारम जो है भरवाएंगी ये सब बाते यहाँ पर आई हैं तो लच भी आये थे तीस सेतंबर तक सुचनाय उपलब्द कराने के लिए बोला गया प्रारूप में आया है परोजना का नाम केंदर की संख्या कुल जो है लागिन आंगनबाडी केंदर की संख्या भरे गए फारम की संख्या भियुकती तो एक और काम के बोज बहनों पर आ च या हमारी यही मंत्री जी जो खुद के कारियों को लेकर के जरासा भी नहीं सोच रही है कि वो कितना अच्छा कारी कर रही है पहले गयर विभागों के काम का बोज जटवालो अपने विभाग की बहनों से तभी आपके विभाग के कारियों का गुर्वत्ता निकलेगा जब आपको मंत्राले या आपको मंत्रीपद मिला है यहां पर उत्तर प्रदेश में आप बनी है मंत्री इस विभाग के लिए तो अपने विभाग की गुडवत्ता बढ़ाने पर फोकस करो बजाए स्वास्त विभाग के आपका कार जो होना है विभाग का वो ना करके बहनों पर गैर बागों के बोज डाले गए, आप उस और ध्यान नहीं दे पा रही हैं, लेकिन आप अगर आगन बाड़ी आपसे मांदे के विसे में पूछ लें, तो आप माइक चिन लेती हैं, आप उनको ये आबास कराती हैं कि अभी आप अच्छा कारे नहीं कर रहीं, आप अभी और अच्छा कारे करो, तब आपका कुछ अच्छा होगा, आपके ऐसे सब्द कहीं न कहीं फिर दिक्कत भरे रहते हैं, खेर आगे लिए चलते हैं, अब आपको वो वीडियो दिखाते हैं